हाई, अगर आप ये reading देख रहे हो, तो definitely ये मां काली के guidance आपके लिए है मां काली आपको guide करेंगे, आपकमिंग 24 hours में आपके लिए क्या क्या changes आ रहे हैं मां क्या शलह दे रहे हैं हम देखेंगे वेल पहले ही में बूल दे रहो चाहिए आप किसी भी धरम के अंदर की उनमा आदी शक्ती शब के लिए सेम है माकाली आपका मा है तो let's get started इस टाइप पे मा आपको क्या कहना चाहते है आपके past, present, future को लेके क्या आने वाले है ओके, उंकाली काली, महाकाली, काली, केपाप वहारणी, धर्मकामर्थ, मक्ते देवी, नारायनी, नमस्ते, जैमाकाली और मैं private reading वगेरा नहीं करता हूँ, नाहीं कोई product sell करता हूँ, तो scammers and fake profiles से बच्चिये, क्योंकि मैं सिर्फ YouTube में available हूँ, मेरा कोई person number नहीं है तो आपके past क्या है, लेट सीमा आपको क्या बोल रहे है अपने past को लेके, of course, लूतारा, healing, of course, इवन तारामा कब appear करते हैं, जब आपको सच में guru के दरकार होता है, तो तारामा is basically our divine guru, जो आपको healing provide करते हैं, जो आपको सलहा देते हैं, जो आपको कहते हैं, कि आगे बढ़ positive life के बारे में सोच रहे हो, so blue तारा मतलब, जिस तरीके से आपने past में decisions ले रहे हो, जिस तरीके का सोच लेके चल रहे हो, वो positive है, आपके mindset positive है, आप जितना भी कटिनायों को सामना क्यों न कर रहे हो, future में आप बहुत सुखी रहेंगे, future में आप बहुत बढ़िया तरीके से काम करेंगे, क्योंकि life को आप सिर्फ enjoy नहीं कर रहे हो, life से आप बहुत कुछ सीख रहे हो, so मात आरा एक साफ indications दे रहे है, आपने बहतरीन तरीके से सीख रहे हो चीज़ों को, आपने बहतरीन तरीके से जी रहे हो, आपने कुछ ऐसे situations मतलब हो सकता है, वो difficult emotional situations हो, या त में उसको बहुत अच्छे तरीके से deal कर रहे हो, तो you know, क्या है कि मापको, मापके होसला बढ़ा रहे हो, कि ऐसे ही करते जाओ, ऐसे ही life को देखते जाओ, ऐसे ही काम करते जाओ, तो अगर आप बहुत साथा doubtful हो रहे थे, क्या कोई गलती आप किये हो, या पिर आपने सही क अगर आप माँ से पूछ रहे हो, क्या आपका तरीका सही है, क्या आप सही तरीके से प्रे कर पा रहे हो, येस, ब्लू तारा माँ एक, आपको ग्रीन फ्लैग दिखा रहे हैं, क्या है, आप जिस तरीके से सोच रहे हो, जो गोल को सेट किये हो, जो like purpose को fulfill करना चाहते हो, वह करते रहो, यहां पर मैं चीज देख सकता हो, कि low self-esteem, तो ऐसा क्या होता है, कि कमल के फूल को अगर आप जब देखते हो, वह कीचर में उगते हैं, और डिरेक्ली मा के हाथ पे आते हैं, तो हमारे लाइफ एक तरह ही है, क्योंकि हम जब शुरबात करते हैं किसी भी चीज को तो बहुत कठिनायों का सामना करना पड़ता है, and always हमारे जो start रहता है ना life में, वो dark ही रहता है, वो बहुत dark phase रहता है, वो murky रहता है water, और वहां से हम लोग एक true transformational journey को experience करते हैं, and एक different किसम के person बन जाते हैं, वैसे ही मा देख पा रहे हैं कि पास में आप कहां पे थे, और आज आप कितना सुंदर बन रहे हो, कितना निकर के आ रहे हो, आप life को एक अलग नजरिये से देखना start किये हो, पास बहुत बुरा था, but आप transformed person में बदल चुके हो, आपके सारे जो भी negative कर्मा था, कार्मिक बैगेजिस था, ये remove हो चुका है, pure हो चुके हो, life को देख बहुत थी नए तरीके से, नए अंदाज से, और ये चीज बहुत important है जीने के लिए, so मुझे ऐसा लगता है कि depression से बाहर आ रहे हो, या फिर माल लीजिये कि low self-esteem, जैसे कि आपको ऐसा लग रहा था, कि आप नहीं कर पाएंगे, या फिर लोग बहुत छोटे नजर से आपक को बोड़ रहे हैं कि सही तरीका आप अपना रहे हो, सही नजरिये से आप आगे बढ़े हो, so past के mistakes खता हुआ, past के wrong steps खता हुआ, अब इस situations में आप सही निन्ने ले पा रहे हो regarding your past, मुझे ऐसा लगता है कि past के जो भी वो childhood trauma हो, relationship blockages हो, relationship breakup हो, जो भी हो, past trauma से heal होके आप बाह आ रहे हो, so you are coming out from a difficult phase, तबियत खराब हो सकता है, depressions, anxiety, insecurity, जो भी है, यहां से बाहर आ रहे हो, तो आप इस reading को देखने से कुछ देद बाद feel कर पाऊगे, बहुत light feel कर पाऊगे, या फिर बहुत clarity आपको मिलेगा, या फिर होस्ला बढ़ेगा, क्योंकि मा तारा इस reading से गुना तंत्रिका माहा कहते है, soul medicine, मतलब मान लीजे कि आपके soul को कुछ चीज के जरूरत है, और आप books पढ़ रहे हो, पंडित के पास जा रहे हो, टै हो, देख रहे हो, बट आपका मन में शांती नहीं मिल रहा है, क्यों नहीं मिल रहा है, क्योंकि जो medicine का तलाश है, वो medicine आपको नहीं मिल रहा है, एक मतलब गुन तंत्रिका माहा, आपके साथविक, तामसिक और राजसिक ये तिन गुन को एक balance zone में लिके आते हैं, और वो आपको धर्मा अर्थका मुक्ष ये जो चार चीजे, चार बर्ग है, ये आपको प्रवाइड करते हैं, तो मुझे ऐसा रगता है कि एक wholesome balance आ रहा है, and most importantly, आपको जो जानना चाहिए, वो आपको पता चलेगा, जो important चीजे आप धूंड रहे हो, मान लीजिए कि आपको कहीं पर जाना है, आपके सामने एक event है, आपके सामने एक challenge है, और उस challenges के लिए जो जो चीज के जरूरत आपको पढ़ेगा वो माँ आपको provide करेंगे, now max to max मैं यह कहता हूँ कि external चीजों का जरूरत नहीं पढ़ता है, कोई भी challenges को face करने के लिए, जो पढ़ता है, जो लगता है, सच में जो जरूरत पढ़ता है, वो है internal courage, और गुनत अंत्री का माँ आपके internal courage को बढ़ा रहे, वो आपको courageous बना रह है, आपको सिर्फ अपने बारे में सोचना है कि कहां पे आप अच्छा फील करें हो, कहां पे बुरा फील करें हो, कहां पे आप बहुत जादा आप टायड हो, कहां पे बहुत easy हो, just ऐसे फील करो, अपने day routine को थोड़ा सा flexible रखो, छुट्टी के लिए time निकालो, break लो, खान में एक proper diet follow करो, of course emotionally अगर turmoil phase चल रहा है तो कुछ दिन के लिए कुछ break लो, छुट्टी का planning करो, किसी के साथ बात करो, entertained soul entertainment के जरूरत है, now यहां पे गुनत अंति का मा एक important advice यही दे रहे है, कि अपने soul के आँखो से देखो, आपको कोई target achieve नहीं करना है, mentalistic, सुख के पीछे मत भागो, या फिर ऐसे मत सोचो कि आपका क्या होगा, लोगों तो आगे निकल रहा है, आपका क्या होगा, ऐसे मत सोचो, आपके परमात्मा को क्या चाहिए, परमात्मा क्या कह रहा है, highest good के लिए क्या हो सकता है, family के अच्छे के लिए क्या हो सकते हो, सब के लिए क्या कर स आपको बंद नहीं करना रहा? दरवाजे को open रखना है ताकि जो लोग सच में difficult phases से जा रहे वो आपसे मदद मांग सके तो मुझे ऐसा लगता है कि आप जो मदद मांग रहे हो महां से वो मदद आपको मिलेगा at the same time आप भी लोगों को मदद करोगे तो हो रहा है एक cycle तो कहीं न कहीं जो balance के जरूरत था आपको वो balance आ रहा है यह eternal balance आप बोल सकते हो खास करके अगर आप menstruational issues चल रहा है mental breakdown चल रहा है तबियत ठीक नहीं है work life balance अगर बिगर गया है तो गुरुत तंत्री का मां कि एक चुटकी में solve कर देता है तो मुझे ऐसा लगता है कि healthy balanced weekend आपके लिए wait करें जहांपे आप टाइम बिता सकते हो अपने dear ones and new ones के साथ at the same time आप काम भी कर पाऊगे सारे चीज बहुत अच्छे तरीके से आप समाल होगे तो कही न कही मां आपको होसला बढ़ा रहे है मां आपको border confidence के साथ आगे बढ़िये जो भी जरूरत है मां आपको provide कर देंगे tension नहीं करना है ultimately काम हो जाएगा successfully आप काम को complete कर पाएंगे and most importantly the blue तारा मां गुरत तंत्री का मां मतलब आप past issues से heal हो चुके हो अब आपको present में बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ना है खुद के उपर pressure मत लेके चलो under pressure रहके आप काम नहीं कर पाऊगे परमात्मा जो कह रहा है intuition जो कह रहा है gut feeling जो कह रहा है जो चीज़े available है उससे ही काम चलाओ जो चीज़े available नहीं उसके लिए मंद को छोटा मत करो दुखी मत बनो मुझे ऐसा लगता है कि इस टाइम पे अपना negative emotions को दूर रखो जो जितना positive हो सको उतना ही positively सोचो क्योंकि आने वाले 24 hours में आपके लिए जो चीज़ है कि positivity से आप situations को और positive बना सकते हो situations में balance ले आ सकते हो तो जितना हो सके diplomatic रही है aggressive किसी के साथ बात मत कीजिए जहां पर आपको लगता है कि arguments हो सकता है मदवेद हो सकता है वहां पे चुप रही है and जहां पर आपको लग सकता है कि आपका कुछ action से सब का problem solve होगा परिवार में बहुत अच्छा balance आएगा तो please वैसे काम कीजिए लोगों को मिलाने का काम कीजिए okay और आप कर पाएंगे काम को लोग आपके काम को बहुत अच्छे तरीकी से पसंद करेंगे okay support भी मिलेगा आपको family का family के बात आया तो एक चीज में बोलना चाहता हो कि present situations में कोई family problems अगर चल रहा है तो family problems solve हो जाएगा okay let's see ultimate results क्या आएग यानि कि after 24 hours आप कहां पर पहुंच रहे हो okay let's see oh my god Kamala Devi Maa okay so इसका मतलब है कि benefit of course दीकि हम लोग जो सफर करते है इससे क्या होता है मतलब everyday एक struggle है और यह struggle को खतम कर दीता है Kamala Devi Maa Kamala Devi Maa आके ना अपने magic wand से सारे दुख दर्द को मिटा देता है और वो abundance लेकिया आते है और Kamala Devi Maa का जो रूप है वह मा लक्षमी का यह और एक रूप तो definitely financial gain होगा कुछ luxurious चीज़े आप खरीद रहे हो कोई invite कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से आप weekend बिता सकते हो बहु लग सकता है किसी किसी के लिए मैं देखना है कि कोई luxury चीज़े खरीद रहे हो जैसे के जूइलरी जैसे के shopping कर रहे हो कोई fixed asset खरीद रहे हो invest कर रहे हो business start कर रहे हो business planning हो रहा है बहुत जाना expenses हो रहा था तो आप को पता चलेगा कि किसी तरीके से आप money को save कर सकते हो मुझे ये भी लग रहा है कि आप में से बहुत सारे लोग पूजा कर रहे हो क्योंकि कमला दिवी मा तब आते हैं जब घर में बहुत पूजा पार्ट होता है तो हो सकते हैं कल कोई तो ऐसा है कि मा आपको एक assurity दे रहे कि आने वाले 24 hours आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा larger than life experience आप करोगे हो सकता है कि कोई आपको अपने घर पर invite करके बहुत अच्छे तरीके से surprise दे सकता है या फिर आप लोग बहुत दिन हो गए कहीं पे गए नहीं for the first time आपको बह बहुत बढ़िया तरीके से आप celebrate करने वाले हो togetherness husband wife अगर हो और बीच में कुछ हो रहा का मनमानी तो यह खतम हो रहा है मुझे ऐसा लगता है out of nowhere good news जैसे कि आप job के लिए इंतिसार कर रहे हो mail आ जाएगा पैसे का बंदबस्त हो जाएगा सच में अगर आप loan के लिए किसी से पूछ रहे थे पैसे के लिए किसी से पूछ रहे थे वह हो जाएगा या फिर debt के बारे में अगर बहुत चंतित हो तो कहीं न कहीं कुछ मंजूर वह कर देंगे मतलब ऐसा मुझे लगता है कि कोई आपको कुछ पैसा दे रहा है या फिर आप कुछ खरीद रहे हो या फि कर रहे हो मुझे यह भी लग रहा है कि घर के लिए first installment या फिर घर के बारे में कुछ बात होगा renovations color जो भी है जो चीज फिक्स्ट है जो चीज long term gain लेके आएंगे वही काम आप करेंगे कोई short term काम आप नहीं करने वाले हो आने वाले 24 hours में मैं एक चीज जरूर देख सकता हूं कि आप बहुत बढ़िया तरीके से कुछ चीज को celebrate कर रहे हो और एक बहुत गंदा cycle से बाहर आ रहे हो and finally एक fresh start कर रहे हो हो सकता है कि आप मतब आप stuck थे अपका कुछ भी idea नहीं आ रहा था कि क्या होगा आपका next step कैसे आप आगे बढ़ेंगे अचानक आपके दिमाग में एक idea आएगा अचानक एक help आएगा हो सकते है कि कुछ plan हो जाएगा एकदम end moment पे जाके शायद को इतृत का plan आप बना सकते हो end moment पे कोई उगार हो जाएगा कुछ चीज का तो कमला देवी मा जब आज आते तब साफ बात है कि problems और नहीं रहेगा solutions ही solutions आएगा और कमला देवी मा आपका जो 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 दर्ध आप लेके चलते हो जो जो कठोर परिश्रम आप करते हो इसको चुटकी से मा भुला देता है तो मुझे ऐ में comfortable zone में आप जा रहे हो जहां पर बढ़िया सा results भी आपको देखने के मिलेगा and at the same time आप life को enjoy कर पाऊगे overall आने वाले 24 hours आपके लिए बहुत बढ़िया होने वाला है मा आपको बोल रहे है simple कि surrender करो और एक balance लेके आओ अपने life में अब जितना balance लेके आपाऊगे emotional balance, spiritual balance, practical balance, materialistic balance, उतना जादा आप energy को conserve कर पाएंगे, reserve कर पाऊगे और उतना जादा आप लोगों के साथ connect कर पाऊगे, when it comes to connections, मुझे ऐसा लगता है कि soulmate से मिल सकते हो, twin flame से मिल सकते हो, at the same time मालक्षमी मतलब एक future person के साथ आप meet करने वाले हो, within 24 hours एक बहुत बढ़िया योग है, अगर कोई jewelry खरीदना चाते हो, yes you can go for it, अगर कोई car खरीदना चाते हो, घर के लिए installment, you can go for it, मतलब जो भी शुब शुब काम हम लोग सोचते है, वो हो सकता है, there is a huge possibilities कि आपके life में एक finally, बहुत दिनों के बाद, a turn आ रहा है, positive turn, जहांपे आपको लगेगा कि हाँ, आज स कुछ बढ़िया होने वाला है, यह intuitions ना आपको पता चल जाता है, universe सबको, कुछ जब बहुत अच्छा होने वाला है, उसके पहले universe आपको हमेशा sign दे देता है, and that is the sign, कुछ बहुत अच्छा होने वाला है आपके life में, हो सकता है कि कोई आपको कुछ appreciate करेंगे, आपके seniors आपको appreciate करेंगे, या फिर हो सकता है कि आपका काम, all of a sudden आप देखोगी कि लोग तारीफ करना start करें, different department से आपके लिए, you know, messages आरे कि आप बहुत अच्छे से काम कर रहे हो, मुझे ऐसा लगता है कि कमला देवी मा, आपके धन को, मतलब जो resources है, जो संपत है, उसको भी बढ आदेते, so overall मुझे ऐसा लगता है, name and fame आ रहा है, and especially जो लोग घर के समस्या में एकदम पीरित हो, तो उन लोगों के लिए एक relief आ रहा है, and materialistic gain भी होगा, साथी साथ married life में, अगर कुछ भी problems हो रहा था, separations चल रहा था, तो आने वाले 24 hours में बहुत बड़े योग है, कि separations खतम होगा, और मनमानी खतम होगा, misunderstandings खतम होगा, and finally आप एक दूसरे को promise करके, एक नए start करोगे, मुझे ऐसा लगता है, यह आपके life का एक second part open होने वाला है, जो बहुत अच्छा रहेगा, और बहुत, शायद हो सकते हो, पूरे 2024 उतना अच्छा नहीं गया, जो कल से अच् सो हाँ, अब कुछ अच्छा होगा, इसी के साथ इस रुटिंग को खतम कर, और आप लोग comment section से लिख दीजेगा, जैमा कमला देवी, because मालक्षमी ही तो actual wealth लिके आते है, यह wealth generating energy है, and इस वीडियो को आप लोग शेर कीजेगा, hashtag देखे, माकाली ट्यारो टनिर्वन, ऐसे ही support करते रहे हैं, प्यार करते रहे हैं, मैं मिल रहा हूँ, बहुत जल्दी नएने वीडियो के साथ, चैमा काली, बबाई,